वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई टिप्स हैं होम किचन से लेके तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए। मैं अपने चैनल में आपकी टिप्स ज़रूर शेयर करूँगी विद आपके नाम के सहित। तो टाइम न लगाते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो कि किस तरीके से आप अपने किचन में अपने कामों को कम कर सकती हैं इन टिप्स और ट्रिक्स के ज़रिए। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, हमें लहसुन को ग्रेट करना होता है। तो जब हम लहसुन ग्रेट करते हैं तो वो ग्रेट कम होती है, वो ग्रेटर पे ज़्यादा लग जाती है। और हमें कोई भी कभी क्या होता है, थोड़ा सा पेस्ट चाहिए होता है मिनिमम वन टीस्पून के करीबन, तो हम इसे ग्राइंडर में भी नहीं चला सकते। तो इसका एक सिंपल सा हैक ये है दोस्तों, आप कोई भी पॉलीथीन ले लीजिए। मुझे छोटी पॉलीथीन नहीं मिली अभी, तो मैंने ये बड़ी पॉलीथीन ले ली है। तो इस तरीके से आपने पॉलीथीन को ले लेना है, उसके बाद इस तरीके से आप उसे ग्रेट करेंगे। तो ये जो टिप्स हैं बहुत यूज़फुल है। इस तरीके से आप इसे ग्रेट करेंगे तो आप देखेंगे वन टीस्पून के करीबन आपको पेस्ट भी मिल जाएगा गार्लिक का। तो देखिए इस तरीके से आप ग्रेट करेंगे। और दूसरा इसमें सबसे अच्छी टिप्स ये हो जाती है दोस्तों कि जो आपके ग्रेटर है उसमें किसी भी प्रकार के लहसुन की कोई भी स्मेल भी नहीं आएगी, आपको पेस्ट भी मिल जाएगा, आपको ग्रेट करा हुआ भी मिल जाएगा, विद आपको इसका क्रश करा हुआ भी मिल जाएगा। सारी चीज़ें आपको इस hacks के ज़रिए मिल जाएंगी। तो ये hacks काफ़ी यूज़फुल है दोस्तों, आप इस hacks को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मेरी नेक्स्ट टिप है, तो आपने देखा होगा कि जो हमारे नॉन स्टिक पैन होते हैं उनके बैक साइड में काफ़ी वो जलने लग जाते हैं। तो इसको क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है, आपको टॉयलेट क्लीनर रखना है। तो दोस्तों वैसे मैं हमेशा आपको बता दूं कि ये टॉयलेट क्लीनर मैं टॉयलेट से नहीं लाई हूँ, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट करते हैं फिर। ये टॉयलेट क्लीनर मेरा ऑलरेडी किचन में ही रखा रहता है, इससे मैं बहुत सारी चीज़ें क्लीन करने के लिए यूज़ करती हूँ। तो आपको इसके बैक साइड पे इस तरीके से इसको डाल देना है पूरी तरीके से, और उसके बाद आपको इस तरीके से फैला लेना है। जब आप इसे अच्छे से फैला लें तो फैलाने के बाद आप इसे कम से कम दस से पंद्रह मिनट छोड़ दीजिए। अगर आपका जो पैन है वो बहुत ज़्यादा गंदा है, सिर्फ बैक साइड पे ही यूज़ कीजिएगा दोस्तों इसे, नहीं तो आपकी जो अगर आप ऐसे फ्रंट पे करेंगे तो जो उसकी नॉन स्टिक है वो ख़राब हो जाएगी। इसे दस से पंद्रह मिनट छोड़ने के बाद आपको क्या करना है, आपको कोई भी स्क्रबर ले लेना है या आप मैं इस तरीके का मेटल का ब्रश ले सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा क्लीनिंग करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो दोनों में से आप कोई सा भी ऑप्शन ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ मेटल का ब्रश, क्योंकि इसमें छोटे छोटे होल हैं, जिससे क्या होगा कि ये क्लीन करने में बहुत ज़्यादा आसानी इसमें रहती है। तो इस तरीके से हम इसे स्क्रब करेंगे पूरे अच्छे से। तो स्क्रब करने के बाद देखेंगे जितनी भी इसकी गंदगी थी, जितना भी ये इसमें ब्लैकनेस थी, वो सारी धीरे धीरे हट जाएगी।
और स्क्रब करने के बाद मैं इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से क्लीन हो चुका है। बट इसे मैं पहले ही बता दूँ दोस्तों, इसे आप स्टील में ट्राई मत कीजिएगा और ये नॉन स्टिक के बैक साइड आप ट्राई कर सकते हैं, अपने नॉन स्टिक पैन पे नहीं। तो मेरी नेक्स्ट टिप यह है दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हमारी कोई भी हम ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाते हैं, उसमें नमक ज़्यादा गिर जाए या उसमें मिर्ची ज़्यादा हो जाए, तो उसके लिए आप कौन सा हैक्स करें कि भैया मिर्ची बहुत ज़्यादा हो चुकी है, अब अब तो बच्चे खाना नहीं खाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी है या पनीर बनाएं या मटर बनाएं या दाल ही में मिर्च बहुत ज़्यादा गिर जाए, तो आपको डाल देना है इसमें दूध। आप इसमें जब दूध डालेंगे दाल में, सब्ज़ी में, तो एक तो इसकी जितनी भी तीखापन इसका होता है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। इससे मिर्ची वगैरह भी जितनी भी वो भी हट जाएगी, आपके खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और जो आपके खाने में क्रीमीनेस आएगी, आपको बिल्कुल एकदम रेस्टोरेंट वाला स्वाद आपको अपने खाने में नज़र आएगा। तो ये टिप्स आप ज़रूर फॉलो कीजिए दोस्तों। तो मेरी नेक्स्ट टिप यह है दोस्तों कि कभी-कभी हमारे घर में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मिर्चें आ जाती हैं, तो मिर्चों को सड़ने से बचाने के लिए या इनका आप मिर्ची का अचार नहीं खाते हैं या आप किस तरीके से इन्हें यूज़ करें, तो आपको क्या करना है दोस्तों, इन मिर्चों का आप दो या तीन दिन, ज़्यादा नहीं, दो तीन दिन आप इसे बाहर धूप में भी सुखाएंगी तो ये आपके भविष्य में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। कि देखिए मेरे घर में जब मिर्चें ज़्यादा हो जाती हैं तो इनका धीरे धीरे अपने आप कलर चेंज हो जाता है और ये रेड होने लगती हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इन्हें सुखा के इस तरीके से रखा है और बाद में ये तड़के के काम आती हैं, ग्रेवी में डालने के काम आती हैं और कई तरीक़ों से आप इन्हें रेसिपी में यूज़ कर सकते हो। तो मेरी नेक्स्ट टिप यह है दोस्तों कि कई बार क्या होता है, हम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मीठा बना रहे होते हैं या किचन में बहुत ज़्यादा मक्खी मच्छर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो इसका सिंपल सा हैक है कि आपको हाफ़ लेमन लेना है, उसमें कुछ आप लौंग लगा लीजिए और जहाँ पे आपको लगता है कि आप कुकिंग कर रही हैं या मीठा खाना बना रही हैं या मक्खी मच्छर ज़्यादा आ रहे हैं, तो आप वहाँ पे इसको इस तरीके से रख लीजिए कोने में कहीं पे भी। तो इससे आपके मक्खी मच्छर किचन से बाहर हो जाएंगे और आपके किचन में कभी भी मक्खी मच्छर <laughs> नहीं भटकेंगे। तो I hope दोस्तों आज की tips and tricks आपको मेरी पसंद आएंगी। तो पसंद आएंगी तो क्या करना है, एक लाइक करना है। मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए इनमें से आपको कौन सी वाली टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।